सराइकिला जिले के कपाली ओपी अंतरगत ब्रह्मानन्द अस्पताल के मरीज के परिजनों ने बिल में गड़बड़ी का आरूप लगाते वे जमकर हंगामा किया करीब एक घंटे तक चले इस हाई वोल्टेज ड्रामा के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने मोर्चा समाला और मरीज के परिजनों और अस्पताल प्रबंदन के साथ वारता की इस समद में मानगो के रहने वाले राहूल का कहना है कि पत्नी को इलाज के लिए ब्रह्मानन अस्पताल में भरती कराया गया था उन्होंने बताया कि इलाज के बाद अस्पताल के बिल में कई गड़बड़िया पाई गई थी बिल से असंतुष्ट राहूल ने अस्पताल प्रबंधर से मिलकर बिल में गड़बडी की बात कही जिसे अस्पताल सुनने को तयार नहीं था जिसके बाद स्थानिय थाना में भी अस्पताल की प्रबंधर की शिकायत की गई मामले में कोई हल नहीं निकलता देख शनिवार को राहूल स्थानिय लोगों के साथ अस्पताल पहुँचा और हंगामा शुरू कर दिया जिसकी सूचना मिलते ही कपाली ओपी के ASI मुहमत जाविद आलम दलबल के साथ अस्पताल पहुँचे और मामले को शांत कराने में जुड़ गए वहीं समन्द में अस्पताल के मैनेजर सुनील कुमार पांडे ने मरीज के परिजनों द्वारा लगाए गए आरूपो को सिर से खारिस कर दिया है उन्होंने कहा कि अस्पताल में जरूरत से जादा दवाईया नहीं लिखे जाती है जो डॉक्टर्स का आदेश होता है वही दवा दी जाती है और उसी का बिल चार्ज किया जाता है उन्होंने बताए कि प्रिशासिन को सारे दस्तावेज और खर्च का वेवरा दे दिया गया है और पूरे मामले की जाज की जा रही है न्यूज विंग के लिए गंगाधर पांडी की रिपोर्ट